तो find the maximum two double number तो find the maximum of three double number तो हमें क्या करना हैं देखो ध्यान से देखना हमो रहा है क्या तुम्हारा मिस्तेक रहा है क्या कंफ्यूजन था वह ध्यान से देखो public void अब मुझे function का name रखना है कुछ भी तो मैं रख देती maximum if it is not given in the program तो मैंने function का name रख दिया है maximum okay public void maximum अब इसके बाद क्या लिखा है first इसमें find a maximum of two integer number two integer number means int a, int b कोई भी दो integer variable मुझे declare करना है अब उसका maximum मुझे निकालना है तो सीरे सीरे system dot out dot print ellen और यहां पर निकाल सकते न maximum num is दो तरीके हैं maximum number find out करने के यहां पर मैं यह वाला बताती हूं mat dot max method है न जिसमें क्या होता है maximum number find out होके आता है किस किस का करना है a और b का that is only ठीक है बस यही करना था न दूसरा maximum double number का two double numbers तो double a and double b तो बस double a और b का maximum find out हो जाएगा ओके then third one is maximum of three double numbers right double a double b double c ठीक हाँ अब यहाँ पर mistake की है कुछ बच्चों ने तो mat dot max जो निकालेगा double हमेशा यह ध्यान रखना है कि mat dot max method always compare the two numbers तो पहले तो a और b का maximum निकाल लो फिर उसके बाद एक और निकाल लो mat dot max इसका c, यह इसका बस हो गया तो पहले यह a और b का निकलेगा उसमें से जो maximum होगा वो c के साथ compare करके निकल जाएगा ठीक है यहाँ पर public static void made method का object बनाया class का fun obj equals to new fun obj dot maximum दो इंटीजर के पैरा मीटर पास कर देते 5,6 ठीक ठीक obj max 5.5 comma 6.5 तो 2 double के पैरा मीटर पास होगा है पास करने है 5.5 comma 6.5 comma 5.8 समझ लो तो 3 double के पैरा मीटर पास होगा है चिक बस हो गया और क्या करना था इतना छोटा सा प्रोग्रेम दो मिनट में हो जाने वाला था यह इसका parenthesis यह इसका parenthesis इस एक्जिक्यूट करते है इस इस एक्जिक्यूशन वाइड में इस इस आप इस आप इस इतना इजी प्रोग्रेम था यह दिखो दियान से इस मुझे मैक्सिमम निकालना है दो इंटीजर का तो मैट डॉट मैक्स यूज कर लो इस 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 आप कैसे कैसे एफ इस यह को सकता था को इस इस It is depends. It depends actually. Turnary operator को use करके भी हो सकता है. ठीक? यह सीरे सीरे यही के हम the turnary operator को use कर लो. कैसे? A, greater than B. ठीक? Question mark. A, otherwise B. यह हो गया है. और इसे directly system dot out dot में भी लिख सकते हैं. Allen, तो भी हो जाता है. यह, A, greater than B. There is a number of way. चलो, यहाँ पर turnary से कर दिया. यहाँ पर if से कर देती हूँ. यह देखो. इफ. अच्छा, यहाँ पर max से रहने देते हैं. ओके? यहाँ पर करती हो if से. ठीक है? तो तुमको समझ में आ जाएगा. इफ, A, greater than B, and, and, A, greater than C. तो क्या लिखेंगे? system.out. यह से comment डाल देती. control V, maximum number is A. then second condition बनाएँगे, else if. A compare हो गया, then we will use with the B. B, B, greater than C, and B, greater than A, then the maximum number is B. और directly third भी बना सकते हैं, otherwise, सी जे सीदे, else भी लिख सकते हैं. भई, A greater है, तो हो गया display, B greater है, तो हो गया, और A भी नहीं है, B भी नहीं है, तो which one will be the greatest? Obviously, C number is the greatest, so greatest number will be C, तो उसको display करा देगे, greatest number is C, that is, see, any of the method you can use, any of the way, you can use the simple if-else, you can use the ternary operator, you can use the mat.max. मैंने तीनों से करके बता दिया है, जब तक question में specified नहीं है, then you can use any of the method. अगर सपेसिफाई है यूज तरनेरी, तब तो फिर तरनेरी करना पड़ेगा, अगर सेफेसिफाई है कि यूज दी लाइब्रेरि फंक्शन तो फिर लाइब्रेरि फंक्शन ही करना पड़ेगा. But as such specified नहीं होता, देखो, maximum. ठीक, understood? यहां पर मैसेज नहीं आ रहा है, मैसेज दे रहेते हैं दा मैक्सिमम नम इस अब आ पर स्वारे में दा मैक्सिमम नम इस ठीक अई को जोगाना होगा अच्छा वो इसको नहीं डाल जाए तो मैं ब्रेकेट में इसको सॉल्टा दे अच्छा प्रेकेट अच्छा प्रेके शॉल्टा आओ अगे प्रेक्त प्रेसे देखेंगे प्रेक्ट program as followed by overloading, return the maximum of two integer number, return the maximum of two double number and return the maximum of three double numbers, right, मुझे सिर्फ मैक्सिमम नंबर्स फाइंड आउट कराने हैं मगर सेम वही अप्रोच वी कन यूज इफ एल्स यू कन यूज और मेक्स मेटोड मेक्स यू कन यूज ठीक है मैट.मेक्स यहाँ पे क्वेशन में क्या इसा नहीं लिखूंगी इसा नहीं लिखूंगी बिकज वाइड का मतलब क्या होता है देखो यह फोर्स लाइन इस नौन प्रोटोटाइप होता है ठीक है तो इस से कंपाइलर को क्या पता चलता है कि यह फंक्शन पब्लिकली डिक्लियर है इस फंक्शन का नेम मैक्सीमम है और इसमें दो फॉर्मल पैरामीटर है मतलब कि जब मैं इस फंक्शन को कॉल करूंगी तो मुझे इंटीजर के दो वैल्यूज यहां पर पास करने पड़ेंगी दैट विल बी यह एक्च्छल पैरामीटर ओके और वॉइड का मतलब यह है कि यह मैक्सीमम फंक्शन इस नॉट गोईंग टू रिटर्न एनी वैल्यू यह मैक्सीमम मैथड कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करेगा ओके अब हमको क्या करना है हमें अमारे क्वेशन के अकॉर्डिंगली तो यह वैल्यू रिटर्न करना चाहिए नमार फंक्शन तो वॉइड की ज़गा पह हम क्या करेंगे रिटन टाइप लगाएंगे अब रिटन टाइप कौन सा कौन से वैलुच रिटन करेगा जब इंटीजर की दो वैल्यू नृटक lei थेंजर की एक वैलु इरुटर्न करेगा लगा ही तो यहाँ पर सीधे सीधे यहां पर हम सीधे सीधे लिखेंगे सिस्टम डॉट आउट डॉट लिखेंगे क्या नहीं सीधे रिटर्न रिटर्न सिस्टम डॉट आउट डॉट नहीं लिखेंगे जब रिटर्न करवाना है तो जब हम कॉलिंग करेंगे तब लिखेंगे तो return, return में क्या करें, math.max कर देते हैं, math.max तुम्हें if से करना होगा, तो if से कर ले न, a, b, बस, अब देखो, यहाँ पे एक छोटा सा doubt है, कि math.max जो होता है न, वो method a और b, इंटीजर ले सकता है, मगर return तो double ही करता है, तो इसलिए यहाँ पे return time double लगाओगे, ठीके, यह math.max जो होता है method, math library class, math library class का, वो हमेशा double में return कर वाएगा, इसलिए, ओके, then the second method, to compare two doubles, तो यहाँ पे double declare कर देते, double a और double b, और double a और double b तो करते हैं, तो अब बस पिर, यह देखो, कितना easy हो गया, return math.max, simple, then third, अब third को करना है, तो यहाँ पे maximum, तीन double number चाहिए न मुझे, डबल a, कॉमा, डबल b, कॉमा, डबल c, ओके, then return math.max, a, b, और एक और math.max, math.max, इसका, c, कॉमा, यह हो गया, one, two, three, open, three, close, यह three, close, done, बस, इतना, अब मुझे करनी है, इनकी calling, ठीक है, जिसे पहले वाले की calling की थी, वैसे ही, public, static, void, main, main method के अंदर करेंगी, हम calling, अब देखो, पहले calling कैसे की थी, object बना के, अभी भी object बना लेते हैं, class name, return max, obj, equals to new, return max, एक class name, अब भी देखो, पहले calling कैसे की थी, obj.maximum, ऐसे किया था, और दो integer के values पास कर दिये थे, 5,6, ठीक है, अब जब मैं अगर calling ऐसे करूं भी ना, तो अभी ये wrong हो जाएगा, क्यों रॉंग हो जाएगा, because इस method को जब मुझे call करना है, maximum, तो मैंने आगे क्या लगाया हुआ है, return type लगाया हुआ है, करने के लिए, okay, means someone is there, someone should be there, someone must be there, other side, to hold the ball, to catch the ball, same here, अभी जब आप ये method value return करवाएगा, तो मेरे पास उस value को hold करने के लिए कोई container चाहिए ना, तो उसके लिए यहाँ पर मुझे एक double type का variable declare करना पड़ेगा, क्योंकि double type का ही ये value return करेगा, फिर system.out. में मैं इस x को कराऊ, एक तो तरीका यह है, और एक सबसे easy simple method क्या है, कि मैं system.out. के अंदर ही, यहाँ पर लिखवा दूँ, maximum num is, ठीके, क्योंकि system.out.println जो method है, और रेडि उसके अंदर वो capability है, कि वो value return की वी values को hold कर सकता है, तो यह सीदे-सीदे method की calling, directly object के through मुझे system.out. में करनी है, that is only, बस यह difference है, कि void की जगा पे, मुझे return type लगाना होगा, और calling में main method के अंदर, system.out. के अंदर ही मुझे calling करनी होगी, ठीके, इतना मुझे बस धियान रखना है, जब मैं return से program बनाओंगी तब, 0.0,7.0, that is, बस हो गया है, calling, अभी देखो, compile करते हैं, no syntax error, now execute the program, यह देखो आगया, तो अभी रिटर्ण वाले की प्रेक्टिस करनी है, program नी, I hope you all have written this program, in your notebook, and notebook is compulsory, important.